आपका स्वागत है हमारे चैनल Glam Ayurveda की नई वीडियो में। कई बार धूल मिट्टी से लोगों का चेहरा काला हो जाता है। कुछ लोग गोरे रंग के लिए कई उपाय करते रहते हैं। आप इन घरेलू उपाय से गोरा रंग पा सकते हैं। गोरे रंग की चाहत भला किसे नहीं होती। लोग आज भी गोरे रंग को खूबसूरती का प्रतीक मानते हैं। ऐसे में हर कोई गोरा होने की चाहत रखता है। भारत में तो खास तौर से गोरे रंग को खूबसूरती से जोड़कर देखा जाता है। ऐसे में हर लड़की खुद को गोरा करने के लिए कोशिश करती रहती है। अगर आप भी गोरा रंग पाना चाहते हैं तो आप इन घरेलू उपाय होम रेमेडीज को अपना सकते हैं। जानते हैं गोरा रंग पाने के लिए आपको क्या करना होगा? गोरा रंग पाने के लिए घरेलू उपाय। दही से मसाज करें। चेहरे को गोरा बनाने के लिए आप दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो नेचुरल ब्लीच की तरह काम करता है। इसके लिए आप थोड़ा दही लेकर चेहरे की मसाज करें। बाद में हल्के गुनगुने पानी से चेहरे को धो लें। आपको रंगत में अंतर नजर आने लगेगा। पपीते का उपयोग करें। पपीता खाने के साथ साथ त्वचा के लिए भी बेहद फायदेमंद होता है। पपीता भी नेचुरल ब्लीच की तरह काम करता है। आप पपीते का टुकड़ा लेकर उसे चेहरे पर अच्छी तरह से मलें। करीब दो तीन मिनट के बाद चेहरे को पानी से धो लें। कच्चे केले का पेस्ट लगाएं। काले पड़े चेहरे को निखारने के लिए आप कच्चे केले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप आधे पके केले को दूध में पीसकर चेहरे पर लगाएं। 10 मिनट बाद ठंडे पानी से चेहरे को धो लें। इससे आपका फेस धीरे धीरे गोरा होने लगेगा। टमाटर का इस्तेमाल करें। सांवलापन दूर करने के लिए आप टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप टमाटर या अंगूर के रस को चेहरे पर लगा सकते हैं। इसे सूखने के बाद आप पानी से धो लें। लगातार ऐसा करने से चेहरे का सांवलापन दूर हो जाएगा। शहद का उपयोग करें। त्वचा की रंगत निखारने के लिए आप शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद ब्लीच की तरह भी काम करता है। शहद लगाने से त्वचा मॉइस्चराइज रहती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। शहद लगाने से चेहरे पर गोरापन आ जाता है। इसके लिए चेहरे पर शहद लगाकर पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। इसके बाद गुनगुने पानी से चेहरे को साफ कर लें। आलू के रस में रुई को भिगोकर चेहरे पर लगाएं। सूखने पर ठंडे पानी से धो लें। आलू का टुकड़ा या रस काली त्वचा पर लगाएं। इससे कालापन दूर होता है। आलू को चेहरा साफ करने की दवा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। नींबू त्वचा की रंगत को हल्का करता है, जबकि खीरा और गुलाब जल त्वचा को ठंडक प्रदान करते हैं। इन्हें मिलाकर त्वचा पर लगाएं और 10 मिनट बाद ठंडे पानी से धो लें। एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच ककड़ी का रस और हल्दी पाउडर की एक चुटकी लें। इनका पेस्ट बनाकर लगाएं। इससे कालापन दूर हो जाता है। अगर वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।